नमस्कार, आज हम ट्रांस हिमालय एवं इसकी नदियों के बारे में जानेंगे। अल्फ्रेड वैगनर की कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी के अनुसार करोड़ों साल पहले पृथ्वी पर सिर्फ एक महाद्वीप था जिसका नाम था पैंजिया और एक ही महासागर था पैंथालासा। फिर ड्रिफ्टिंग शुरू हुई, पैंजिया कई महाद्वीपों और द्वीपों में टूटकर बिखरने लगा। 95 मिलियन ईयर्स एगो यानी साढ़े नौ करोड़ साल पहले पृथ्वी ऐसी ही दिखाई दे रही थी जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। वर्तमान की इंडियन प्लेट तब अफ्रीका महाद्वीप के बगल में स्थित मेडागास्कर के पास थी। आज के यूरोप और एशिया महाद्वीप तब एक ही साथ थे, जिसे यूरेशिया से दर्शाया गया है। इंडियन प्लेट और यूरेशिया के बीच में टेथिस सागर था। फिर इंडियन लैंडमास धीरे धीरे यूरेशिया प्लेट की ओर खिसकने लगा। करीब एक करोड़ साल पहले इंडियन प्लेट की यूरेशियन प्लेट के साथ जोरदार टक्कर हुई। आगे बढ़ते इंडियन लैंडमास को आप देख सकते हैं। इसके झुकाव की वजह से वर्तमान में लद्दाख वाला क्षेत्र यानी इंडियन प्लेट के पश्चिमी भाग की टक्कर सबसे पहले हुई। आप जानते हैं कि जब दो महाद्वीप के दो कंटिनेंटल क्रस्ट आपस में टकराते हैं तो वहाँ वलित मोड़दार पर्वत यानी फोल्डेड माउंटेन का निर्माण होता है। अतः जहाँ पहले टेथिस सागर था वहाँ का अवसाद ऊपर उठ गया और हिमालय पर्वत श्रृंखला का निर्माण हुआ, जो कि एक फोल्डेड माउंटेन का उदाहरण है। यह टक्कर कई बार हुई। पहले काराकोरम रेंज का निर्माण हुआ, फिर लद्दाख रेंज बनी। इसके बाद क्रमशः जास्कर और कैलाश रेंज का फॉर्मेशन हुआ। अब पश्चिमी भाग के टकराने के उपरांत इंडियन प्लेट का पूर्वी भाग भी यूरेशियन प्लेट की ओर बढ़ा। वर्तमान के लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक जब एक साथ इंडियन प्लेट ने यूरेशियन प्लेट पर दबाव डाला तो ग्रेट हिमालय का निर्माण हुआ, फिर लेसर यानी लघु हिमालय और फिर शिवालिक रेंज का निर्माण हुआ। आज के वर्तमान समय में भी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट पर लगातार दबाव डाल रही है, जिससे हिमालय की ऊंचाई में लगातार वृद्धि हो रही है। अतः दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई 8848 मीटर थी, हाल ही में चीन और नेपाल ने मिलकर आधिकारिक रूप से माना है कि अब माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8848.86 मीटर है, यानी इसकी ऊंचाई में लगभग एक मीटर की वृद्धि दर्ज की गई है।
ग्रेट हिमालय, जिसे हिंदी में हम बृहत हिमालय या महान हिमालय भी कहते हैं, इसके बनने के पूर्व जिन पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण हो चुका था, यानी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश, ये चारों पर्वत श्रृंखलाएं मिलकर ट्रांस हिमालय कही जाती हैं। ट्रांस हिमालय की इन पर्वत श्रृंखलाओं को इसी क्रम में याद रखना जरूरी है, ताकि एग्जाम में अगर इनको अरेंज करना हो उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर, तो हम कर सकें। भारत की भूमि पर ट्रांस हिमालय की तीन पर्वत श्रृंखलाओं को नॉर्थ टू साउथ याद रखने की ट्रिक है काला जाम। का से काराकोरम, ला से लद्दाख और जाम से जास्कर। इसके बाद भारत में बृहद हिमालय, फिर लघु हिमालय और अंत में शिवालिक रेंज है। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात जो ध्यान में रखना है कि ट्रांस हिमालय का निर्माण हिमालय के निर्माण से पहले हो चुका था, यानी जब हिमा इंडियन प्लेट का पश्चिमी भाग यूरेशिया से टकराया था तब। बीसवीं शताब्दी में स्वीडन के भूगोलवेत्ता स्वेन हेडिन ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था trans Himalaya discoveries and adventures in Tibet. यहीं से ट्रांस हिमालय शब्द को प्रसिद्धि मिली। चूँकि ट्रांस हिमालय का ज़्यादातर हिस्सा चीन के स्वायत्त क्षेत्र तिब्बत में है, अतः इसे हम तिब्बत हिमालय भी कहते हैं। स्वेन हेडिन ने काराकोरम रेंज को बैकबोन ऑफ एशिया यानी एशिया की ऋण की संज्ञा दी है। ट्रांस हिमालय का एक प्रमुख पर्वत है माउंट कैलाश यानी कैलाश पर्वत, जो वर्तमान में तिब्बत क्षेत्र में है। पौराणिक हिंदू कथाओं के अनुसार यह पर्वत भगवान शंकर का वास स्थान है। यह माउंट कैलाश का सैटेलाइट व्यू है। कैलाश पर्वत के दक्षिण में दो बड़ी झीलें दिखाई दे रही हैं, राकस झील और मानसरोवर झील। इस क्षेत्र में अनेक ग्लेशियर भी हैं जिनसे अनेक नदियां निकलती हैं। चूँकि यह क्षेत्र ट्रांस हिमालय का हिस्सा है, अतः यहाँ से निकलने वाली नदियों को ट्रांस हिमालयन रिवर कहते हैं। जहाँ इंडस यानी सिंधु नदी मानसरोवर झील से निकलती है, वहीं सतलुज नदी का उद्गम स्थल राकस झील है। इसी प्रकार भारत में बहने वाली ब्रह्मपुत्र नदी, जिसे चीन में सांगपो के नाम से जानते हैं, यह नदी भी कैलाश पर्वत के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है, जो कि मानसरोवर झील के पूरब दिशा में है। इस प्रकार सिंधु नदी, सतलज नदी और ब्रह्मपुत्र नदी जो भारत में बहती हैं, ट्रांस हिमालयन rivers हैं। UPPCS प्री 2020 का एक प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी ट्रांस हिमालय नदी है, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि झेलम नदी जो जम्मू कश्मीर में वेरीनाग से निकलती है, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, तो जास्कर रेंज के नीचे है, अतः यह ट्रांस हिमालय का हिस्सा नहीं है। गंगा नदी उत्तराखंड में गंगोत्री से और रावी नदी हिमाचल प्रदेश के चंबा डिस्ट्रिक्ट से निकलती है, ये दोनों भी ट्रांस हिमालय का हिस्सा नहीं है। अतः सही उत्तर होगा सतलज, जो कैलाश रेंज में राकस झील से निकलती है। धन्यवाद।